नमश्कार दोस्तों मैं निधी सिंग दफैक्ट आई में आपका स्वागत करती हूं जानेंगा आखे क्या है डेरा सच्चा सॉधा के परमुक संट्च गुर्मीत राप्रहिम सिंगी इंसा कास्थ नमस्कार मैम, क्या नाम है अपका? मेरा नाम अनीता इंसा है, मैम क्या क्वैलिफिकेशन है अपकी? मैं बीस्ती नर्सिंग हूँ, कब से जुड रहे हो मैम आपसे आरे हो डेरे, पांच साल की थी तब मैंने नाम लिया था, मेरे मममा आते हैं सेवा पे, तब से मैं आती हूँ हमें अच्छा सिखाते हैं यहां पे, हर चीज के लिए पिदाई सिखाते हैं, ऐसा नहीं है कि सिरफ धरम के बारे में बताते हैं, रियल लाइफ में आपको पेरेंट्स के साथ कैसे डिल करने हैं, बाहर पबलिक के साथ कैसे डिल करने हैं, वो हमें सब सिखाते हैं यहां मैं सेवा करनी हूं यहां तब भी मैं दो तीन दिन यहां नाइट स्टे करके कोई ऐसी परशानी निया बिल्कुल से जो भी मानवता भलाई के कारे कुछ कार बता सकते हो आप जो आपको ज्यादा है मतलब अट्रेक्ट कर रहते हैं संथी की तरफ मतलब उनकी टीचिंग लेसंस सबसे बड़ा तो यह ब्लड कैम्प है तो हम रूटीन में सेवा भी करते थे ब्लड कैम्प में ब्लड डोनेट भी करते थे अक्शली मैं देखो दिखी रही हूं इतनी वीग थी भी रही कि रहमत से सेवन एट ग्राम एच्पी तब से मतलब ब्लड डोनेट करने लगी उस सिर्फटय भातने आर्मी वाले ऑले बहुत आंटे है इतना उनिट हो जाता है लो काफी यूनित ले कर जाते तक सूड़ में इतना यूनिट होता था में में 415 अंड़ तो बी से ली जाते एथे ले यह मैं जैसे आप और पिव जाते होगे मतलब जो आपकी जोब है उसके तो फिर वहां के according कितना मतलब ब्लड डोनेट यहां पर जाता होता था यहां तो मतलब सबसे मतलब मैक्सिमम मैंने देखा तो यहीं देखा है हमारे duties मतलब PGI रोतक में मैं जोग करती हूं हैं वह बेज़ते एंवें तो देखा है पदीशना मेगा ब्लड केम जो यहां तो अगर डेरा सच्चा सुधा के हां से अगर ब्लड सप्लाइर जो य़्री में दी जाती है तो बहुत जरूरी है ये blood camp continue लगना और आगे ये मतलब पहुचना लोगों तक है मैम संत जी कि आज समाज को जरूरत है आपको लगता है बिल्कुल जरूरत है बहुत जरूरत है काम तो देखो अभी भी कर रहे हैं जो सेवादार हैं उनकी बातों पर अभी भी चल रहे हैं लेकिन पिताई की presence में जो हम मतलब जितनी लगन से और शिद्दत से करते हैं वो अब हम नहीं कर पारें पिताई होंगे तो ये काम और अच्छा होगा बेटर होगा मैम इतना blood donate करवाना किसी से जो कि कहीं 50-60 unit होता है maximum blood donate और यहां पर हजार और लाख तक भी गया है unit तो मतलब फिर क्यों एलिगेशन लगा जा रहे हैं संती पर क्यों गलत कहा जा रहे हैं अब पिताई मतलब एक डेरा सच्छा सोधा यह कैसा है कि जो अब बहुत आगे जा चुका था सब को पता है क्रोडों लोग यहां से जुड़ रहे हैं सब वेल क्वालिफाइड ऐसा नहीं कि मतलब कई लोग बोल देते हैं कि अनपड़ लोग जाते हैं जिनको पता नहीं है बस पिछे चल पड़ते हैं ऐसा कुछ नहीं है एजुकेटिव लोग भी बहुत आते हैं तो यह चीज़ें लोगों से टॉलरेट नहीं हुई तब ही यह एलिगेशन लगे अदरवाइस ऐसा कुछ नहीं है यहां क्या पील करेंगे मैं सरकार से सरकार से यही अपील करेंगे तो और ज्यादा अच्छे और काम होगे बहुत बहुत धन्यवाद मैं मापका जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक डॉक्टर हैं वेल क्यलिफाइड हैं यहां पर भी संति जी के यहां पे भी यह लगातार मानवता भलाई की सीवा करने आती हैं रेगुलर और बिलकुल वेल क ढ़चाओ करते हैं सबसे ज्यादा मैक्सिमम जो ब्लड डोनेशन होता है वह इंडिया में सिर्फ और सिर्फ डेरा सच्छा स्वधा के अंदर ही होता है कोई भी संस्था ऐसा कारेन करती जैसा डेरा सच्छा स्वधा करते हैं एसा वर्ल्ड रिकॉर्ड respective एस उंत्रों बचाता है और आज उन्होंने ही सुत्रों के हवाले से खबरे चुन के संत जीक पे ये allegations लगाए हैं ये था डेरा सच्चा सौधा का असली साच एक डॉक्टर के द्वारा आपकी जो भी राया कमेंट वाक्स में जरू लिखेगा बहुत बहुत बहुत